हेलो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel general education boost of Delhi पर। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको ऑब्जेक्टिव बेस्ड मॉडल क्वेश्चन लाया हूँ, जो टोटली ऑब्जेक्टिव होगा। आपको मैं क्वेश्चन स्लाइड पे दिखाऊंगा और आपके सामने आंसर भी रहेगा, ठीक है। इसमें मैं कुछ नहीं करूँगा, कुछ एक क्वेश्चन आपसे भी पूछूंगा जो आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर जवाब देंगे, और कुछ मैं बताऊँगा जो आने वाले एग्ज़ाम के लिए काफ़ी बेहद ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर चैनल पर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको और बेल आइकन को दबाते हैं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिला, क्योंकि आने वाले एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है। इसलिए मैं पूरा मटेरियल इकट्ठा करके आपके सामने एक एक करके हर एक तरह से पेश कर रहा हूं, ताकि आपको जो 30 से 35 क्वेश्चन आता है उसमें एक भी क्वेश्चन आप छोड़ के ना आए कि सर मैंने ये क्वेश्चन नहीं बना पाया। अगर मेरा पूरा वीडियो अगर देखे होंगे जितना सीरीज मैंने डाला है, तो मैं सब उम्मीद करता हूं कि आप पूरे क्वेश्चन का जवाब पक्का दे के आएंगे। फिर भी अगर आप नहीं देखे हैं तो जो इस प्रकार का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है अगर वो भी आप देखते हैं तो भी आपके लिए बेटर रहेगा और आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। तो अगर जो भी इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कोई परेशानी होती है तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको जवाब देने का, अगर मेरे से नहीं होगा तो मैं कहीं दाहिने बाएँ से उसका जुगाड़ करके पूछताछ के आपको ज़रूर बताऊंगा। चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है आपके सामने ही है। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, LTC can be availed completion of continuous service as a government servant. ये जो वीडियो है टोटली इंग्लिश में है, क्वेश्चन भी इंग्लिश में लिखा गया है और सब कुछ इंग्लिश में, आपके सामने आंसर भी रहेगा। देखिए मैं आप सिर्फ पढ़ता जाऊंगा जो आपको समझने के लिए बेटर रहेगा, ठीक है। तो LTC can be availed from availed completion of continuous service as a government service. आप एलटीसी कब लेने लायक हो जाते हैं? जब आपकी सर्विस एक वर्ष पूरा हो जाएगा। एक कांस्टेबल या जो भी इनरोल्ड होता है BSf में, उसका अगर एक साल सर्विस पूरा हो जाता है तो एलटीसी लेने लायक हो जाता है। तो एलटीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? Leave travel concession bill. LTC का फुल होता है लीव ट्रेवल कंसेशन बिल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरा है, एलटीसी में भी claimed after completion of leave within. अगर इसमें जो है थ्री मंथ्स, अभी जो है ना एलटीसी अभी तीन मंथ के अंदर, आप मान लीजिए कोई यात्रा कर रहे हैं, तीन मंथ के अंदर आपको एलटीसी क्लेम करना है, तीन मंथ से ज़्यादा हो जाएगा तो आपका जो है एलटीसी क्लेम नहीं माना जाएगा, एक्सपायर माना जाएगा और वो आपको वापस कर दिया जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, C E J A C E A is admissible for the academic year in the same standard. देखिए सी ई ए कब एडमिसेबल है आपका जो एकेडमिक ईयर है सेम स्टैंडर्ड। मान लीजिए पहला क्लास के लिए दो बार आप लेना चाहते हैं तो एक ही एक ही मान लीजिए दो हज़ार बीस इक्कीस का सी ए आप दो बार लेना चाहते हैं, आपका बच्चा फेल कर गया, दूसरी बार उसी क्लास में है, तो आपको दो साल तक उस क्लास का सी ए मिलेगा, लेकिन उसमें जो है फेल्योर वाला सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा उसके साथ। और आप मान लीजिए कि चार साल एक ही क्लास में फेल कराते रहिएगा, हम सोचेंगे कि चार साल का सी ए ले लें तो इम्पॉसिबल, वो नहीं होगा, सरकार आपको दो साल का ही देगा लेकर, ठीक है। तो ये वही कहता है क्वेश्चन तीन नंबर।
G P R stand for, G P R का मतलब क्या होता है? जी पी आर का फुल फॉर्म होता है जनरल फाइनेंशियल रूल। जीपीआर का, सॉरी जी एफ आर, सॉरी बोलने में गलती हो गया, जी एफ आर, जी एफ आर का फुल फॉर्म होता है general financial rule. Question number पाँच है, a battalion commandant accord expenditure sanction cash reward to B S F. जो एक बटालियन कमांडेंट है कैश रिवार्ड कितना रुपये तक कर सकता है? वो तीन सौ रुपये तक कर सकता है, आपके स्क्रीन पे है, ठीक है। मैं इसमें कुछ लिखूंगा नहीं ताकि आपको दिखने में परेशानी, कुछ नहीं लिखूंगा, सिर्फ मैं पढ़ूंगा और उसका क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बटालियन कमांडेंट, एक बटालियन कमांडेंट में accord expenditure sanction for repair of vehicles. एक बटालियन कमांडेंट जो है अगर कोई रिपेयर का व्हीकल का कोई रिपेयर करना है, गाड़ी को रिपेयरिंग करना है, तो कितना रुपये सेंक्शन कर सकता है? वो कर सकता है बीस हज़ार रुपये तक सेंक्शन कर सकते हैं वो, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा करना हो तो ऊपर से डीआईजी या सेक्टर हेडक्वार्टर से पावर लेना पड़ेगा या परमिशन लेना पड़ेगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, maximum LTC advance may be granted to government में। आपको जो है मैक्सिमम एलटीसी का जो एडवांस मिलता है वो कितना परसेंट मिल सकता है? वो मिलेगा नब्बे परसेंट, ठीक है। मान लीजिए दस हज़ार का एलटीसी है तो आपको नौ हज़ार रुपये पहले मिल सकता है, एडवांस ले सकते हैं आप। Ration money in BSF is under, आपसे मैं ये क्वेश्चन है कि राशन मनी BSF को, BSF में अभी राशन मनी कितना लागू है, हर एक आदमी को पता होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है तो आप पे स्लिप देख लें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि सर मेरा राशन मनी इतना आता है, ठीक है। विदिन लेके कांस्टेबल या कांस्टेबल से लेके विदिन जो मान लीजिए ट्रेडमैन भी है उसका भी है, और वहाँ से लेके इंस्पेक्टर तक का राशन मनी सेम है, सबको पता होना चाहिए ये, इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for claiming MRC in respect of father mother they should live with government. बोला जो एमआरसी क्या होता है, मेडिकल बिल जो होता है जिसको बोलते हैं एमआरसी बिल, ठीक है। मेडिकल एमआरसी का फुल फॉर्म आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या होता है। मैं आपको हिंट देता हूँ, एमआरसी मतलब होता है कि जो मेडिकल बिल आप क्लेम करते हैं उसी को एमआरसी बोलते हैं। अब एमआरसी का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एमआरसी का जो है कि एमआरसी जो है फादर मदर आपके साथ में रहेगा तभी एमआरसी मिलेगा, मतलब मेडिकल क्लेम मिलेगा। नहीं, ऐसा कोई नियम नहीं है, नॉट नेसेसरी, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको माता पिता साथ में रहे तभी आपको मेडिकल क्लेम मिलेगा। कहीं भी रहे आपके माता पिता, आपके माता पिता को मेडिकल क्लेम लागू है, अगर वो इलाज कराते हैं तो उसका खर्च सरकार देगी लेके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, medical advance for major illness can be claimed. आपको मान लीजिए मेजर इलनेस हो गया, मेजर बीमारी हो गया, तो उसमें मेडिकल एडवांस मेडिकल एडवांस कितना मिल सकता है? वो मिलेगा आपको नब्बे परसेंट। मान लीजिए एक लाख उसमें काफ़ी मेजर इलनेस हो गया तो आप ट्रीटमेंट के लिए एडवांस ले सकते हैं नब्बे परसेंट अमाउंट, लेकिन उसका पूरा डिटेल बनाना पड़ेगा आपको। ग्यारह क्वेश्चन है, ग्यारहवां number, when medical advance is paid then adjustment then the adjustment should be submitted within. मान लीजिए आप मेडिकल एडवांस जो है क्लेम कर रहे हैं, तो एडजस्टमेंट जो होगा कितने दिन में होगा? वो होगा तीस दिन में। कितने दिन में होगा? तीस दिन में।
बारह है, in case of treatment of accidental person in private hospital, मान लीजिए कोई एकाएक एक्सीडेंट हो गया और उसको प्राइवेट हॉस्पिटल में आप ले गए हैं, तो who will decided the nature of emergency, या इमरजेंसी जो है कौन डिसाइड करेगा कि अभी इमरजेंसी है और मेरे को प्राइवेट हॉस्पिटल में ले ही जाना चाहिए। वो डिसाइड करेगा जो बंदा प्रेजेंट स्पॉट में जो प्रेजेंट रहेगा वही डिसाइड करेगा कि अभी इमरजेंसी है, इसको मैं सरकारी अस्पताल में नहीं ले जा सकता हूँ, ये प्राइवेट हॉस्पिटल में ही पहुँचाने से बच सकता है, तो वह स्पॉट में जो बंदा रहेगा वो डिटेल करेगा। इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। The real emergency for admission in private hospital is decided by, जो वास्तविक इमरजेंसी है प्राइवेट हॉस्पिटल में कौन डिसाइड करेगा, वो डिसाइड करेगा उस हॉस्पिटल का जो है head of H O O of the government जो है। मान लीजिए इस गवर्नमेंट सर्विस जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल का जो हेड ऑफ होगा ना, हॉस्पिटल का जो हेड होता है जिसको बोलते हैं आप चीफ मेडिकल ऑफिसर सीएमओ जिसको बोलते हैं, वो डिसाइड करता है, ठीक है। यहाँ पे एच ओ ओ लिखा हुआ वही आंसर नंबर डी सही होगा। For claiming of hostel subsidy the child to be admitted in the hostel due to, अब मान लीजिए हॉस्टल सब्सिडी आप लेना चाह रहे हैं, आपका चाइल्ड कहाँ होना चाहिए, हॉस्टल में होना चाहिए। किस लिए, मान लीजिए आपका घर नज़दीक में फिर भी आप हॉस्टल में रख रहे हैं, तो ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, आप ले सकते हैं हॉस्टल, आपका घर नज़दीक है फिर भी आप हॉस्टल में रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है, ट्रांसफ़र ज़रूरी नहीं है कि आपका ट्रांसफ़र होगा तभी आप इसमें। मान लीजिए आप दिल्ली में पढ़ा रहे हैं, आपका ट्रांसफ़र हो गया त्रिपुरा, तो आपका बच्चा दिल्ली में हॉस्टल में रहेगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका ट्रांसफ़र हो तभी हॉस्टल में रहेगा, नहीं भी होगा तब पर भी हॉस्टल में रह सकता है। In claiming of family LTC cash each group should complete the return journey within, या आप मेरे को कमेंट करके बताइए, आप जो मान लीजिए फैमिली का एलटीसी क्लेम करते हैं कितना दिन का वो जर्नी पीरियड होना चाहिए, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर नहीं आएगा तो मेरे को ये भी लिखिएगा सर मेरे को नहीं पता, आप ही बता दीजिए, मैं बताऊंगा, क्योंकि एलटीसी लोग मैक्सिमम लोग जो है एलटीसी ब्लॉक करते हैं और उसको पता होता है। Grace period for block year LTC देख लीजिए, ग्रेस पीरियड कितना, देखिए एलटीसी आप ऐसे ब्लॉक नहीं कर सकते। एलटीसी ब्लॉक करने के लिए जो है ना एक ग्रेस ईयर होता है, अभी कौन सा ईयर का ब्लॉकेज चल रहा है। आप ये नहीं कि आप सोचिएगा आज मैं सोच लिया हूँ कि एलटीसी ब्लॉक कर देंगे तो ब्लॉक हो जाएगा, ऐसा नहीं है। उसका एक पीरियड होता है कि अभी ब्लॉक ईयर कौन सा चल रहा है, दो हज़ार इक्कीस बाईस चल रहा है या बाईस चौबीस चल रहा है या चौबीस छब्बीस चलेगा या बीस बाईस चल रहा है, उस हिसाब से एलटीसी ब्लॉक होता है, ठीक है। तो ग्रेस पीरियड जो उसका होता है वो होता है बारह month. Grace period of block year of LTC जो होता है वो बारह ईयर, एलटीसी का जो है ब्लॉक ईयर का ग्रेस पीरियड होता है बारह मंथ। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर कि आप जो है करेंट ब्लॉक ईयर कौन सा चल रहा है, आप पता कीजिए अपने अकाउंट ब्रांच में कि अभी करेंट ब्लॉक ईयर कौन चल रहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Maximum encashment of EL along with LTC admission, मान लीजिए आप एलटीसी लेना चाहते हैं तो कितना छुट्टी चाहिए, कितना छुट्टी आप लेके जाइएगा तो आपको एलटीसी मिलेगा, तो कम से कम आप दस दिन छुट्टी लेके जाइएगा तभी आपको एलटीसी मिलेगा।
For available encashment of leave, what kind of leave to be availed. देखिए फॉर अवेलेबल इनकैशमेंट, अब मान लीजिए कैश इन लीव होता है, मान लीजिए आप छुट्टी नहीं लेना चाहते हैं, उसका मतलब पैसा लेना चाहते हैं, तो वो जो है किस छुट्टी में मिलता है, आप ई एल हो चाहे सी एल हो चाहे एच पी एल हो, किसी प्रकार का लीव हो, आप कैश इन कैश ले सकते हैं। कैश इन हैंड क्या बोलते हैं उसको, इन कैश ऑफ लीव, मतलब लीव के बदले आप पैसा ले सकते हैं। आप मान लीजिए पाँच दिन सी एल जा रहे हैं, सोच रहे हैं कि मैं पाँच दिन ई एल का कैश इन साथ में भर के दे दूँ, ठीक है, तो आपका जो है पाँच दिन पाँच दिन सी एल भी सेंक्शन हो जाएगा और उसके साथ पाँच दिन ई एल का अगर पैसा लेना चाहते हैं तो आपको मिल जाएगा। ध्यान रखिएगा ई एल का पैसा मिलता है, सी एल का नहीं। Joining timing is admissible on transfer while distance is पंद्रह सौ किलोमीटर। जो होता है ना ज्वाइनिंग टाइम, मान लीजिए पंद्रह सौ किलोमीटर पे आप जो है आप ट्रांसफ़र हो गया पंद्रह सौ किलोमीटर दूर, तो ज्वाइनिंग टाइम कितना दिन का दिया जाता है, वो दिया जाता है बारह दिन का। बारह दिन के अंदर आप वहाँ पे ज्वाइन कीजिए। आपका मान लीजिए ट्रांसफ़र हो गया पंजाब से दिल्ली, तो पंद्रह सौ किलोमीटर अगर है यहाँ के बीच की दूरी, तो आपको ज्वाइनिंग टाइम बारह दिन दिया जाएगा। When a government servant is relieved on transfer along with leave which will commence first. मान लीजिए आप जो कितना आदमी ट्रांसफ़र हो जाता है और छुट्टी मतलब साथ में लेता है, तो उसको सबसे पहला प्रायोरिटी क्या मिलता है, लीव मिलता है, ठीक है, लीव मिलता है। Transfer along with leave which will commence first, सबसे पहले उसका लीव चलेगा, सबसे पहले उसका लीव गिनती है, उसके बाद उसमें जर्नी पीरियड काउंट होता है, ठीक है। मान लीजिए आप पंद्रह दिन की छुट्टी लिए तो पंद्रह दिन आपका जर्नी पीरियड मिल गया, तो पंद्रह दिन का छुट्टी कब खत्म हो रहा है उसके बाद से पंद्रह दिन का जर्नी पीरियड आपको जोड़ा जाएगा, ठीक है। हाउ मेनी डेज, मैं जल्दी जल्दी इसलिए बोल रहा हूँ कि शॉर्ट वीडियो बनाऊँ ताकि आप पूरा क्वेश्चन देख सकें, यानी आधा घंटा का मैं वीडियो बना दूँ टाइम पूरा करने के लिए, ऐसा कुछ नहीं है। How many days joining time is admissible for transfer on request. आप मान लीजिए रिक्वेस्ट पोस्टिंग लिए हैं तो उसमें कितना टाइम आपको जो है मिलना चाहिए टाइमिंग, ज्वाइनिंग टाइम। भाई साहब आप <laughs> ये जो है रिक्वेस्ट पोस्टिंग लीजिएगा तो ना आपको ट्रांसफ़र टी ए मिलेगा और ना ही ज्वाइनिंग पीरियड वाला टाइम मिलेगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा, अपने में खाते से छुट्टी लेके अपना ज्वाइन करने जाइए आप, ठीक है। अगर ज्वाइन, एक बार और बता देता हूँ, ऑन रिक्वेस्ट पोस्टिंग में ना ही ट्रांसफ़र टी ए मिलता है ना ही जर्नी पीरियड मिलता है। Which types of leave can not be combined with joining time. मान लीजिए आपकी पोस्टिंग हो गई, आप जो है कौन सा जो है ज्वाइनिंग टाइम में कौन सा जो है छुट्टी कंबाइंड नहीं किया जाएगा, वो किया जाएगा सी एल। आप सोचिएगा पंद्रह दिन सी एल ले लें और उसके बाद पंद्रह दिन जर्नी पीरियड ले लें कि हम ज्वाइनिंग कर लेंगे, इट इज़ इम्पॉसिबल, ये संभव नहीं है, ठीक है। आप जो है जो यहाँ से मान लीजिए पंजाब से हरियाणा, पंजाब से जो है आप त्रिपुरा जा रहे हैं, उसके साथ आपको ई एल ही लेना पड़ेगा। ई एल के साथ ही जर्नी पीरियड मिलेगा, सी एल के साथ नहीं मिलेगा। मतलब जर्नी पीरियड मीन्स आपको जो है पोस्टिंग वाला जो जर्नी पीरियड होता है उसको बोलते हैं, उसको हम यहाँ पे बोल रहे हैं। S D A is not admissible in state. Special duty allowance, S D A होता है स्पेशल ड्यूटी अलाउंस, कहाँ पे लागू नहीं है, वो वेस्ट बंगाल में लागू नहीं है स्पेशल ड्यूटी अलाउंस, ठीक है। आसाम, मेघालय, सिक्किम यहाँ पे लागू होता है स्पेशल ड्यूटी अलाउंस, जो यहाँ पे पोस्टेड है उनको पता होगा।
Washing allowance is admissible B इसमें आर एस साठ रुपये दिया है, इसमें करेक्शन हो सकता है, आप एक बार देख लीजिएगा। ये पुराना डाटा फीड हो गया है इसमें, ठीक है, इस पर मेरे को डाउट है, आप देख लीजिएगा एक बार। आपके जानकारी के लिए मैं बता दूं कि washing allowance is admissible, washing allowance आपको कितना मिलता है आप एक बार देख लीजिएगा। इसमें डाटा तो साठ रुपये दिया हुआ है, लेकिन मेरे को इसमें डाउट लग रहा है। अगर सही होगा तो मैं भी सही, मैं भी अभी कंफ्यूज हूँ, आपको मैं बता दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। और नहीं होगा तो आप एक बार कंफर्म कर लीजिएगा। पैटर्निटी लीव में भी अवेल आफ्टर डिलीवरी, मान लीजिए पैटर्निटी लीव अगर क्या बताएं, पुरुष कांस्टेबल है तो उसको पीएल कितना दिन मिलता है, उसको पीएल मिलता है पंद्रह दिन। अगर महिला कांस्टेबल है तो उसको पीएल कितना दिन मिलता है आप पता कर लीजिएगा, या आपके आसपास में कोई महिला कांस्टेबल है तो उनसे पूछ लीजिएगा भाई आपको पीएल कितना दिन मिलता है, ठीक है, डिलीवरी के लिए। तो अगर उससे नहीं पूछ सकते तो आप अकाउंट ब्रांच में कंफर्म कर लीजिएगा, ठीक है। अगर जो मेरे इसमें मान लीजिए जो भी मान लीजिए मेरे महिला कांस्टेबल अगर कोई मेरे वीडियो देख रही होगी तो आप कमेंट करके बता सकते हैं सबकी जानकारी के लिए, क्योंकि मैं भी इसमें कन्फ्यूजन हूँ, क्योंकि अभी नया नोटिफिकेशन आया था कि पहले तो छः छः महीना मिलता था, छः महीना मिलता है मेरे को पता है, लेकिन बारह महीना कर दिया गया। बहुत जगह केंद्र सरकार के नोटिफिकेशन के तहत बारह महीना किया गया है, लेकिन अभी वो लागू हुआ है नहीं लागू हुआ है ये मैं नहीं बता सकता हूँ, ठीक है। आप एक बार जो इस जो इस छुट्टी को अवेल कर रही है उससे आप पूछ सकते हैं। Study leave may be granted for C H S officer. देखिए आपको जो है ना ऑफिसर लोगों को जो है स्टडी लीव भी स्टडी लीव भी मिलता है कि आप पढ़ने के लिए छुट्टी ले सकते हैं, तो वो जो है कितना दिन मिलता है, C H S office C H S officer होता है इसमें, सी एच एस ऑफिसर को ही मिलता है स्टडी लीव। वो कितना दिन का, वो छत्तीस मंथ का मिल सकता है। हाउ मच फेस्टिवल एडवांस में अभी दशहरा ख़त्म हुआ, दिवाली आ रहा है, तो उसमें आपको फेस्टिवल अलाउंस दिया जाएगा, फेस्ट सॉरी फेस्टिवल एडवांस बोलते हैं वैसे तो उसको बोनस बोलते हैं। बोनस भी आप याद रखिएगा कि बोनस कितना मिलता है और फेस्टिवल एडवांस कितना मिलता है। मान लीजिए आप फेस्टिवल एडवांस लेना चाहते हैं कि भाई मेरे को फेस्टिवल में खूब मैं खर्चा करना चाहता हूँ तो मेरे को फेस्टिवल एडवांस दिया जाए, तो एगो लोन में एगो एप्लीकेशन मिलता है कंपनी में, उसको आप भर के दीजिएगा तो वहाँ पे जाएगा फेस्टिवल एडवांस के लिए आपको मिल जाएगा। तो फेस्टिवल एडवांस अभी कितना मैक्सिमम कितना रुपये तक ग्रेंटेड हो सकता है आप पता कर लीजिएगा अकाउंट ब्रांच से। मैं इसके बारे में पूरा कंफर्म नहीं हूँ, कंफ्यूज हूँ, इसलिए मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, लेकिन आप देख लीजिएगा। Who is the sanctioning authority of festival advance. Festival advance का जो है सैंक्शनिंग अथॉरिटी कौन होता है, तो वो होता है हेड ऑफ ऑफिस। ये दिल्ली से होता है एक्चुअली में फेस्टिवल एडवांस जो होता है ना दिल्ली से बन के आता है, ठीक है। वहीं से आपको पे स्लिप में इंक्लूड होता है कि भाई इसने इतना फेस्टिवल एडवांस लिया, उसको छः बारह महीने दस महीने का किस्त दिया जाएगा आपको, उसमें आप कटेगा दस या बारह महीने का किस्त देते हैं, दस छः या बारह इसी तरह किस्त देता है, क्योंकि मैं कभी लिया नहीं हूँ भाई साहब और मेरे को पता नहीं है इसके रिगार्डिंग, तो आप एक बार देख लीजिएगा। ये फेस्टिवल अकाउंट ब्रांच वाले जल्दी अब उससे आपको सवाल पूछिएगा तो जल्दी बताता नहीं है। मैं भी बड़ा कोशिश किया लेकिन वो बताते नहीं है, क्योंकि सोचता है कि जान जाएगा, ठीक है। फिर भी आप ट्राई कीजिएगा, आपको बताएगा वो।
GPF can be increase during a financial year. देखिए महत्वपूर्ण है, कोई भी जवान जो है जिस जो जीपीएफ फैसिलिटेड हैं, जिसको पेंशन है, वो साल में दो बार ही जीपीएफ को घटा या बढ़ा सकते हैं। आप सोचिएगा कि पाँच बार घटाए बढ़ाए, ये संभव नहीं है, तो दो बार जीपीएफ घटा या बढ़ा सकते हैं, ठीक है। Maximum amount of insurance in GPF when government servant dies is, maximum amount जो होता है, ये अभी पुराना डाटा है हमारे पास और अभी जो है साठ हज़ार है, ठीक है। जीपीएफ का इंश्योरेंस अमाउंट साठ हज़ार है। Maximum special casual leave is admissible in calendar year. जो कैजुअल लीव स्पेस एक होता है सीएल, कैजुअल लीव जिसको बोलते हैं आप सीएल, एक होता है स्पेशल कैजुअल लीव। BSF में विभिन्न प्रकार की छुट्टी है, जितना काटना है काट सकते हैं, लेकिन वो बटालियन कमांडर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना वो दे रहे हैं। तो देखिए स्पेशल कैजुअल लीव भी बनता है एक कैलेंडर ईयर में तीस दिन जो है स्पेशल कैजुअल लीव बनता है, ठीक है, तीस दिन स्पेशल कैजुअल लीव बनता है। The maximum limit of clothing advance, आपको जो है ये जून या जुलाई में मिलता है क्लोथिंग वाला रुपया कितना मिलता है, सबको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो आप कंफर्म कीजिए, और नहीं पता है तो आप <laughs> क्या बताएं आपको अभी हम, तो आप देख लीजिएगा मैं क्लॉथिंग के लिए कितना रुपये मिलता है एक साल में। नेक्स्ट है for warm clothing advance place of hill station should be situated at the high height of. मान लीजिए वार्म क्लोथिंग गर्म कपड़ा के लिए जो है एडवांस कितना ऊंचाई पे आप अगर आप बैठे ड्यूटी कर रहे होंगे तो आपको गर्म कपड़ा वाला एडवांस मिलेगा, वो गर्म कपड़ा के लिए खरीदने के लिए एडवांस। तो अगर एक हज़ार मीटर का जो इसको बोलते हैं ना हाई एल्टी में, एक हज़ार मीटर की ऊंचाई पे अगर आप होंगे तो वहाँ पे मिलेगा आपको warm clothing advance. Detailment of duty officer is done through routine order. मान लीजिए ये जो है जो रूटीन, देखिए एक होता है B R O, B R O का फुल फॉर्म होता है बटालियन रूटीन ऑर्डर, जो बोलते हैं ना बी एच एम का बी आर ओ हो गया, सी एच एम का बी आर ओ हो गया, तो वो होता है बटालियन रूटीन ऑर्डर। तो उसी हिसाब से डिटेल जो डिटेलमेंट होता है ड्यूटी ऑफिसर का वो होता है पार्ट वन के तहत, but routine order part one के तहत होता है। Memento is given to retire. अगर आप मान लीजिए BSF से रिटायर जा रहे हैं तो एक हर एक आदमी को लागू है, आप चाहे BSF से रिटायर जा रहे हैं तो कितना दिन के बाद आप रिटायर जाइएगा तो आपको BSF का एक मोनूमेंट दिया जाएगा। ये आपका पर्सनल राइट है, आप ध्यान रख लीजिए। चाहे आप एक कांस्टेबल हो, चाहे आप ट्रेडमैन हो, चाहे हेड कांस्टेबल हो, कोई भी हो, रैंक किसी भी रैंक अधिकारी, मोनूमेंटो उसका लेना राइट है, ठीक है। और आपको जो कंपनी में है तो बटालियन जो है कमांडर वो आपको देगा लेके मोनूमेंटो। तो आप कम से कम अगर बीस साल सर्विस करते हैं तो आप मोनूमेंटो लेंगे, आपको लागू है तो आपको मोनूमेंटो दिया जाएगा रिटायरमेंट के टाइम। BSF का मोनूमेंटो में तो यादगारी एक दिया जाएगा, ठीक है। The correct abbreviation of C S D, C S D का करेक्ट एब्रीविएशन क्या होता है? इसका होता है canteen store department. C S D बोलते हैं, C S D canteen B S F में भी होना चाहिए, तो सी एस डी का फुल फॉर्म होता है canteen store department.
आपको कमेंट बॉक्स में बताइएगा बाबा का फुल फॉर्म क्या होता है। B W W A, B W W A का होता है, आपको मैं ही बता देता हूँ, B S F wife, B S F wives welfare association. The who is the responsible under army ops control to provide the provision to B S F. जो होता है वो कौन होता है, आप मान लीजिए आर्मी के अंडर कंट्रोल में है तो वहाँ जो आपको प्रोविजनिंग से रिलेटेड चीज़ कौन देगा लेके, जैसे खाना खुराकी फलना चिलना कौन देता है, वो आर्मी सप्लाई कोर देता है आपको लेके। ये एम टी से रिलेटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी आपको करा देता हूँ। BSF वाला का दिमाग खराब होता है तो कभी कभी इससे सी क्वेश्चन सेट कर देता है, तो इसलिए इसको भी आप छोड़िए मत। टायर रोटेशन आपको बता चुका हूँ, पाँच हज़ार किलोमीटर पे होता है, यही क्वेश्चन है। चालीस है, to check the space gravity of battery in the equipment is used. इसमें बैटरी का ग्रेविटी किस किस इक्विपमेंट से चेक करते हैं, तो वो चेक करते हैं हाइड्रोमीटर से। जो मान लीजिए बैटरी अच्छा है ख़राब है क्या है, वो हाइड्रोमीटर से चेक करते हैं। Which type of fire extinguisher is used for petrol fire. अब मान लीजिए पेट्रोल से आग लग गया तो किस प्रकार का फायर इंस्टिंग्यूसर यूज कीजिएगा, ठीक है। आप देखते होंगे फायर एक्सटिंग्यूसर जो बोलते हैं उसको, वो फुल फुल कार्बन डाइऑक्साइड उसमें रहता है कंपनियों में। तो पेट्रोल वाला हर एक, जैसे पेट्रोल का आग लगा तो उसका अलग उसमें केमिकल्स रहता है, डीजल का रहता है उसका अलग होता है। तो इसमें पेट्रोल वाला में कौन होगा, वो होता है पाउडर टाइप का रहता है, ठीक है। पेट्रोल से आग लग जाएगा तो फायर एक्सटिंग्यूशर होता जो होता है वो पाउडर टाइप होता है। How much type of traffic signal, traffic signal कितने प्रकार का होता है, तो वो होता है चार प्रकार का, सॉरी तीन प्रकार का होता है। ट्रैफिक सिग्नल कितने प्रकार का होता है, तीन प्रकार का होता है। Normally gap of spark plug, spark plug जो होता है, बोलते हैं कि स्पार्क प्लग सही नहीं लगा हुआ तो गाड़ी सेल्फ नहीं लेगा, तो उसका जो गैप होता है कितना होता है, तो वो होता है zero point zero one eight inch. इसमें पहला आंसर है, ठीक है। आप देख लीजिए zero point zero one eight to zero point zero three inch. Filter element of Matador is change after, Matador चलता होगा तो उसका फिल्टर एलिमेंट कितने दिन में चेंज होता है, वो चेंज होता है पंद्रह सौ में, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये। The tyre pressure in cross country should be, ये क्रॉस कंट्री जब होगा तो टायर रोटेशन कितना कितना मतलब इस पे होगा, दस परसेंट मोर देन नॉर्मल। मान लीजिए टायर रोटेशन अगर पाँच हज़ार किलोमीटर पे हो रहा है तो अगर वो गाड़ी अगर क्रॉस कंट्री में डिटेल हो गया तो क्रॉस कंट्री में गाड़ी अगर जा रहा है तो पाँच हज़ार का दस परसेंट कितना हो जाएगा, उससे पहले वो चेंज होगा, ठीक है। दस परसेंट मोर देन नॉर्मल, तो दस परसेंट पहले ही चेंज होगा, ठीक है। सॉरी, इसमें दस percent more than normal, normal से जो है ना दस परसेंट ज़्यादा में चेंज होगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये मिस्टेक हो गया था आपको बताने में। How many light vehicles are authorise in B S F battalion sandy areas, रेतीली इलाके में जो है कितना लाइट व्हीकल ऑथराइज है, तो वो है बारह। आर्म एम्यूनिशन के बारे में कुछ जान लेते हैं। Personal weapon in B S F for ministerial staff, ministerial staff का जो होता है पर्सनल वेपन कौन होता है, वो होता है राइफल, उसका भी लागू है राइफल नहीं, ministerial staff head constable ministry तक बता रहा हूँ।
S C R O H C head constable. How many nine M M pistol are authorise in service of ये मैं सिक्योरिटी रीजन से जो जो क्वेश्चन है ना वो सिक्योरिटी रीजन से नहीं बता रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। एक कंपनी में नाइन एम एम पिस्टल कितना लागू है आप बताइएगा कमेंट में, आपको आता हो तो नहीं हो आता हो तो आप जो है कंपनी में पूछ लीजिए। हाउ मनी राइफल, राइफल कितना ऑथराइज है एक सर्विस कंपनी में, वो भी जो है आप पूछ लीजिए। ये सभी कुछ एक बंदे कमेंट भी किए थे कि सर ये बताइए, कुछ एक सिक्योरिटी पर्पज़ है, उस सिक्योरिटी पर्पज़ को मैं इसमें नहीं बता सकता हूँ, आप अपने कंसर्नेट कंपनी से संपर्क करके आप उससे जो है पूछ सकते हैं, जानकारी हासिल कर सकते हैं, ठीक है। How many rifles authorise in service of, ये हो जाए। How many L M G authorise, L M G कितना ऑथराइज है वो भी देख लीजिए, राइफल कितना ऑथराइज है भाई साहब। Five point five six INSAS rifle का जो है फर्स्ट लाइन एमुनेशन कितना होता है, तो वो होता है साढ़े चार सौ राउंड, तीन सौ राउंड ऑन वेपन होता है, डेढ़ सौ राउंड यूनिट रिजर्व होता है, कुल मिला के साढ़े चार सौ राउंड इंसास राइफल का होता है। <laughs> इंसास एल एम जी का कितना होता है बताइए, बाईस सौ पचास होता है, ठीक है, first line. How many period of serviceability of blanket, जो आपको ब्लू कमल इशू होता है वो एसोज क्या, वो ओ आर से नीचे से लेके एसोज तक जो है ना सबका एक ही लाइफ है, उसका कितना है, पाँच ईयर्स है। जो ब्लू कमल है उसका पाँच वर्ष लाइफ है। जो नॉर्मल क्लीनिंग होता है स्मॉल आर्म का BSF में वो कितने टाइप का होता है, वो छः टाइप का होता है। BSF में जो नॉर्मल क्लीनिंग होता है ना वो छः टाइप का होता है स्मॉल आर्म का। आर वन रिपेयरिंग आपको कितना बार बताए हैं, R one, R two, R three, R four, तो इसी में है R one repairing of arms is carried out at कहाँ होता है, वो होता है यूनिट आर्मरर वर्कशॉप में। R one unit armourer workshop में होता है, बटालियन हेडक्वार्टर में होता है जिसको बोलते हैं आप। और आर टू कहाँ पे होता है, फ्रंटियर में। आर थ्री होता है सिर्फ स्पेशल इक्विपमेंट का, आर फोर होता है सेनवेस्टो में, वो होता है वेपन का। Which of the item is barrack property, barrack property कौन कौन सा कौन आइटम होता है, तो वो होता है गम बूट। बैरक प्रॉपर्टी चारपाई और गम बूट दोनों होता है, तो इसमें गम बूट है तो गम बूट है, option number D. The effective time of arms heavy preservation is कितना होगा, वो होता है भी जब देखिए फैक्ट्री में हथियार बनता है ना तो उसको तीन साल तक जो है ना उसको ग्रीस में दबा के या बक्सा में बंद करके रखा जाता है, तो उसी को बोलते हैं हैवी आर्म का प्रिजर्वेशन टाइम होता है वो। Ammunition is divided into following groups, ammunition को कितने भागों में बांटा गया, वो बांटा गया है बारह भागों में। How much period of serviceability of water बोतल, जो वाटर बोतल का जो है सर्विस टाइम कितना है, वाटर बोतल का लाइफ कितना है, वो होता है दो वर्ष। जो आपको छोटका वाटर बोतल पीटी में लगा के दौड़ते होंगे ना, उसका लाइफ है दो साल। Synthetic web equipment, synthetic web equipment देखते होंगे जो पट्टी सट्टी जो रहता है यूज इशू होता है ट्रेनिंग में, तो उसका कितना लाइफ होता है, तो उसका लाइफ होता है छः ईयर्स, ठीक है। Quantity of rice in ration आपको हम बता रखे हैं, चावल कितना इसके लागू है आपको वो देख लीजिएगा, कमेंट में बताइएगा। इनिशियल स्टेप परचेजिंग प्रोसीजर, देखिए परचेजिंग प्रोसीजर कोई भी चीज़ परचेज करना हो BSF में तो कैसे करते हैं, वो करते हैं एडम अप्रूवल। जब तक आपको एडम अप्रूवल नहीं मिलेगा तो आप परचेज नहीं कर सकते हैं।
Fundamental principle of public buying are defined in, जो मान लीजिए कोई सामान खरीदना हो तो वो किस सेक्शन के तहत आप खरीदिएगा, BSF में किस रूल के तहत खरीदिएगा, वो रूल नंबर एक सौ सैंतीस है। Supply order are placed by, supply order placed जो है किसके द्वारा प्लेस किया जाएगा, मान लीजिए सप्लाई ऑर्डर किसके द्वारा दिया जाएगा, तो हो जाएगा पीओ ऑफ एलपीसी, जो प्रेजाइडिंग ऑफिसर होगा एलपीसी का, परचेजिंग कमेटी का, जो प्रेजाइडिंग ऑफिसर होगा परचेजिंग कमेटी का, वो देगा supply order. Composition of survey board of goods costing up to एक लाख, जो मान लीजिए सर्वे बोर्ड का जो है, जो एक लाख तक का जो सर्वे बोर्ड का कंपोजिशन क्या होगा, मान लीजिए एक लाख का कोई ये बन रहा है, को, कोई खरीदने के लिए कोई सामान, एक लाख का सामान हमें खरीदना है, तो उसके लिए जो बोर्ड बैठेगा उसमें कौन कौन होगा, वो होगा एक गेजेटेड ऑफिसर जीओ जिसको बोलते हैं, और दो एसओज, दो एसओज और एक जीओ उस बोर्ड में डिटेल होगा, और वही उस एक लाख की एक लाख तक का परचेजिंग करेगा। जो सेक्टर लेवल में प्रोविजनिंग, प्रोविजनिंग ब्रांच होता है उसको कौन हेड करता है, वो करता है DC Adm. S F A quarter be provided to persons of B S F who are deployed in, मान लीजिए S F, S F A जो क्वार्टर होता है वो किसको मिलता है, बहुत सारे जम्मू कश्मीर के इलाके में एस एफ ए क्वार्टर बना हुआ है, वो किसको मिलेगा, वो मिलेगा जो जे एंड के और हाई एल टी जैसे एरिया में है, high L T extreme hard area, देखिए इसमें जे एंड के लिखा हुआ है, जे एंड के में तो ऑलरेडी लागू है ही है, इसके अलावा जो एक्सट्रीम हार्ड एरिया में है, ठीक है, उसको भी एस एफ ए क्वार्टर लागू है, extreme hard area. Water wing is headed by, जो अपने BSF में वाटर विंग है उसका हेड कौन होता है, उसका हेड होता है डीआईजी वाटर विंग, जो दिल्ली में बैठता है डीआईजी वाटर विंग, ठीक है। प्रोविजनिंग डेट का होता है ये। टीएसयू पता है, टीएसयू होता है, टीएसयू अपना यूनिट है सनबेस्टो में, अपना टेकनपुर में जो है, जहाँ बम, आंसू गैस के बम बनते हैं, गोले बनते हैं, ठीक है। तो टीएसयू एंड सनबेस्टो कौन हेड करता है, वो प्रोविजनिंग डेट कौन हेड करता है वहाँ पे, वहाँ पे करता है कमांडेंट और डेंस। टीएसयू और सनबेस्टो का कमांडेंट और डेंस बैठता है, वही उनका हेड होता है। हाउ मैनी कुक, कितना कुक ऑथराइज है एक सर्विस कंपनी में, वो ऑथराइज है चार कुक, कितना कुक ऑथराइज है, चार कुक। और normal cleaning of small arms और कितना होता है, जो नॉर्मल क्लीनिंग होता है कितना, सिक्स टाइप आपको पहले बताते हैं। तो आज का ये सत्तर क्वेश्चनों का एक सीरीज था जो एडम संबंधित पूरा क्वेश्चन इसमें शामिल है। इसके अलावा बहुत सारे मैं लेक्चर आपको लिया हूँ, तो उन सबों से कुछ मिलता जुलता भी है और कुछ डिफरेंस भी था इसमें क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको कोई दिक्कत परेशानी होती है तो कमेंट बॉक्स में प्रश्न पूछ सकते हैं बेझिझक, और मैं इसका जवाब दूंगा। एग्जाम बहुत नज़दीक है तो दिल लगा के तैयारी कीजिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी हमारे चैनल से जुड़े हैं उनका सिलेक्शन जो है कम से कम ये क्वालिफाई तो कर पाए, ठीक है। क्वालिफाई तो इतना हो ही जाइएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।